तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42 में हमसे क्या पूछा गया है। How will you connect three resistor of 2 ohm, 3 ohm and 5 ohm respectively so as to obtain a resultant resistance of 2.5 ohm, draw the diagram to show the arrangement. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे तीन रजिस्टर गिवन है, इसको हमें यहाँ पे ऐसे कनेक्टेड करना है पैरेलल या सीरीज में कि जो हमारा यहाँ पे रिजल्टेंट रेजिस्टेंस है वो हमारे यहाँ पे कितना है 2.5 Ω आए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो यहाँ पे 2 एंड 3 है इसको हम यहाँ पे सीरीज में कनेक्ट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, पैरेलल कनेक्टेड करेंगे। तो इसका डायग्राम हमारा यहाँ पे क्या होगा, कुछ इस प्रकार होगा। ये हमारे यहाँ पे 2 Ω हो गया एंड उसके बाद ये हमारे यहाँ पे 3 Ω हो गया एंड उसके बाद ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 5 Ω हो जाएगा। और इसको हमें यहाँ पे क्या करना है, किसी बैटरी से कनेक्ट कर देना है और ये हमारे यहाँ पे इसका डायग्राम बन गया। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2 Ω, ये वाला यहाँ पे 3 Ω हो गया एंड ये वाला हमारे यहाँ पे आ जाएगा 5 Ω. तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। अगर मैं यहाँ पे सीरीज़ की बात करूँ तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, R equal to R one plus R two हो जाएगा। ये हमारे यहाँ पे आर वन है, ये वाला हमारे यहाँ पे are to है एंड ये वाला हमारे यहाँ पे आर थ्री हो जाएगा। तो आर वन are to हमारा कितना हो जाएगा, two plus three equal to five ohm निकल के आ गया। अब हमें यहाँ पे बात करनी है पैरेलल की। तो अब यहाँ पे पैरेलल आ गया तो पैरेलल हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, one upon R equal to one upon, अब ये वाला हम इसको क्या मान लेते हैं, आर वन मान लेते हैं और इस वाले को हम यहाँ पे are to मान लेते हैं। तो R one plus one upon R two, तो आर वन हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 5 Ω हो जाएगा एंड are to भी हमारे यहाँ पे 5 है। एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, 5 एंड यहाँ पे आ जाएगा 1 प्लस 1। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो गया, टू बाई फाइव आ गया। डिवाइड करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू वन जा टू एंड यहाँ पे आ जाएगा 2.5। तो one upon R equal to कितना आ गया, 2.5 आ गया और आर की वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी आ जाएगी, 2.5 Ω निकल के आ जाएगी। इसको हमें यहाँ पे सीरीज में करना पड़ेगा और उसके बाद हमें यहाँ पे जो बचा हुआ 5 है इसको हमें पैरेलल कनेक्शन में लगाना पड़ेगा, जब जाके हमारा जो टोटल रेजिस्टेंस है या कंबाइंड रेजिस्टेंस है वो हमारे यहाँ पे 2.5 निकल के आएगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।